The word engineering essentially means
इंजीनियरिंग शब्द का मूल अर्थ होता है किसी चीज़ को संभव बनाना।
make something something that we want, we make it happen in the most efficient possible way.
कोई ऐसी चीज़ जो हमें चाहिए, हम उसे सबसे ज़्यादा एफिशिएंट तरीके से बनाएँगे। यही इंजीनियरिंग है। अगर आप इसे बहुत ही इनएफिशिएंट तरीके से कर रहे हैं तो उसे इंजीनियरिंग नहीं कहा जा सकता, है ना?
If you're doing it in horribly that cannot
हम तभी ये कह सकते हैं कि ये इंजीनियरिंग का शानदार नमूना है जब हमारा मन चाहा काम कम से कम टकराव और कम से कम
We will say this is a fine piece of engineering. When something happening with least amount of friction and with least amount of consumption.
खपत के साथ हो। तो अगर आपका शरीर ऐसा है कि अगर आप इससे 12 घंटे काम लेते हैं तो वो अगले 12 घंटे सोता है, इसे 12 घंटे के मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है।
So if you have a body, if you use it for twelve hours, it sleeps another twelve hours, it needs twelve hours of maintenance.
नींद मेंटेनेंस का समय है, है ना?
Sleep is maintenance time, you know.
अगर आपकी कार ऐसी है कि अगर आप उसे 15 दिन चलाते हैं तो अगले 15 दिन वो गराज में होती, फिर तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेना ज़्यादा अच्छा होगा।
If you had a car, you use it fifteen days, fifteen days it's in the garage. It's better to take public transport.
अभी आपके पास ऐसा शरीर है जिसे हर दिन 10 से 12 घंटे सोना होता है।
Now you have a body which has to sleep ten to twelve hours a day.
अब ये सिस्टम एफिशिएंट नहीं है, इसे ठीक से मैनेज नहीं किया जा रहा।
Now this is not not being managed properly.
शायद ईंधन अच्छा नहीं है, शायद आपका इंजन लीक कर रहा है।
Probably your fuel is not good, maybe your engine is leaking.
तो क्या सब कुछ शारीरिक है?
Is this all physical? No.
नहीं।
Maybe medically you will get certified, but still, sleep eight to ten hours.
शायद मेडिकली आपको फिट होने का सर्टिफिकेट मिल जाए। फिर भी अगर आपको आठ से दस घंटे सोना पड़ रहा है और दुर्भाग्य से लोग कह रहे हैं, क्वालिफाइड लोग कह रहे हैं कि हर इंसान का आठ से दस घंटे सोना सामान्य है,
Unfortunately, people are saying, qualified people are saying it's standard that every human being must sleep eight to ten hours.
ये मानव मशीन के बारे में बिल्कुल ही बेअसर समझ है, है ना?
Inefficient perception of what human machine is, isn't it? This is the most sophisticated machinery on the planet, this human mechanism.
ये धरती की सबसे ज़बरदस्त मशीन है, ये इंसानी तंत्र।
If this mechanism is made in such a way that half the time it's in maintenance, you cannot
अगर इसे ऐसी हालत में रखा जाए कि आधे समय इसे मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है, तो आप इसे सबसे ज़बरदस्त नहीं कह सकते। ये बहुत आसान है। मैं आपको तीन सरल चीज़ें बताऊँगा।
I'll give you simple just do these three things, you will see your sleep quota will come down dramatically.
बस ये तीन चीज़ें करें, आप देखेंगे कि आपकी नींद का कोटा बहुत कम हो जाएगा। बहुत सरल चीज़ें,
Very simple things.
बहुत ही ज़्यादा सरल चीज़ें जो आप हर दिन बस 10 से 15 मिनट के लिए करते हैं, इनसे आपकी नींद का कोटा काफ़ी हद तक कम हो जाएगा।
Things that you just do you will see your sleep quota will come down dramatically.
मैं आपको कुछ और दूँगा करने के लिए, तीन और चीज़ें, बहुत सरल चीज़ें।
I'll give you something else, another three things to do, very simple thing. You do this, your food quota can be brought down to at least thirty to forty percent of what you're eating, still maintain your weight, maintain much more activity than you're maintaining right now, and with much less sleep.
आप इसे कीजिए, आपके भोजन का कोटा अभी के मुकाबले 30 से 40 प्रतिशत रह जाएगा। आपका वज़न बरकरार रहेगा, आप अभी के मुकाबले कहीं ज़्यादा काम कर पाएँगे और कम नींद के साथ।
तो आप किसी चीज़ को इंजीनियर करते हैं ताकि आप उसे ज़्यादा एफिशिएंटली चला पाएँ।
You engineer you want to run it more efficiently.
किसी चीज़ को बिना एफिशिएंसी के चलाना इंजीनियरिंग नहीं कहलाता।
Running something
तो मैं एक माँ हूँ, मैं नौकरी करती हूँ, मुझे और भी काम होते हैं।
So I'm a mother, I have a job, I have to do.
आप जो भी हैं उससे फ़र्क नहीं पड़ता। आप चाहे जो भी हों, ये महत्वपूर्ण है।
Whatever you are, important, whatever the nature of your activity, you're doing something because you think it's important for you.
आपके काम की प्रवृत्ति चाहे जैसी भी हो, आप वो काम इसीलिए कर रही हैं क्योंकि आपको वो काम महत्वपूर्ण लगता है।
If you're doing something that's important, you think your work is important, the first and foremost thing that you should do is you should work upon yourself.
अगर आपका काम आपके लिए ज़रूरी है, अगर आपको लगता है कि आपका काम महत्वपूर्ण है, तो सबसे पहले आपको अपने ऊपर काम करना होगा। इनर इंजीनियरिंग खुद पर काम करने का एक व्यवस्थित तरीका है।
Is a systematic way of working upon yourself, not just on the body, not just on the mind, not just on the emotional level, but all aspects, your body, mind, emotion and energy, if all these things are aligned and organized, this machine works so much more efficient.
यह काम सिर्फ़ शरीर, मन या सिर्फ़ भावनाओं पर नहीं होता, बल्कि सभी आयामों पर होता है। अगर आपका शरीर, मन, भावनाएँ और ऊर्जा ये सभी एक सीध में आकर ठीक से व्यवस्थित हो जाएँ, तो ये मशीन काफी एफिशिएंटली काम करेगी। तो आपको जितनी नींद की जरूरत पड़ती है, आपको जितने भोजन की जरूरत पड़ती है, शरीर जितने आराम की मांग करता है, उसे काफी हद तक कम किया जा सकता है।
So the amount of sleep that you need, the amount of food that you need, volume of rest body demands brought down considerably.
और साथ ही आपके काम की मात्रा काफी हद तक बढ़ाई जा सकती है और उसे ज्यादा एफिशिएंट और इफेक्टिव बनाया जा सकता है।
At the same time, enhanced and more effective, especially if
खास तौर पर अगर आप एक माँ हैं, तो सिर्फ अपने जीवन को अच्छा बनाना ही आपकी जिम्मेदारी नहीं है।
your responsibility just for making your life work well.
आप एक या दो और लोगों के जीवन को, उनके जीवन को भी अच्छा बनाने की जिम्मेदारी ले चुकी हैं।
Now you've taken the responsibility of making one or two more lives, their lives to work well.
जब आप ऐसी जिम्मेदारी लेने का साहस करती हैं, तो मुझे लगता है कि आपको इनर इंजीनियरिंग ज़रूर करनी चाहिए।
When you dare to take such a responsibility, I think you there is no choice.
आपके पास चॉइस नहीं है। अगर आप माँ ना होती तो शायद आप चुन सकती थी, लेकिन अगर आप एक माँ हैं, आपके पास चॉइस नहीं है, आपको करनी ही चाहिए।
You're not a mother, but if you are a mother, you have no choice, you must.